हेलो दोस्तों, नमस्कार, आदाब, स्वागत है आप सभी भाइयों का ज़िया स्टाइल में। दोस्तों, त्यागी भाई हमारे इतना, वो द्विवेदी भाई जो है हमारे इतना अच्छा सवाल उन्होंने किया है। देखिए, दो चीज़ें त्यागी, वो द्विवेदी भाई, कि अगर पतंग दूर दूर से उड़ा है तो चिराव ज़्यादा रहता है तो हमें खींचने में, काटने में आसानी होती है, ठीक है। और लेकिन अगर ये चिराव यहाँ पे इतनी दूरी से, और फिर अगर हम एकदम ये करीब आ जाते हैं तो अगर हम खींचते हैं तो खींचते खींचते डोरी जो है जब खींचे रहते हैं तो डोरी इतनी जल्दी से नहीं आती है, ठीक है। आपने बताया कि जो हम नीचे से जाके, यानी जैसे मान लिया कि ये नारंगी वाली नीचे से है और आप ऐसे जाके अगर वो ढील पे ऐसे ही दिए जा रहा है, ढील पे जैसे भी, और आप ऐसे खींचे जा रहे हैं, खींचे जा रहे हैं, तो डोरी जो है जब 500 गज पे होती है तो इतनी जल्दी से नहीं आती है। आप खींचे रहेंगे बगल में, आप देखें डोरी कैसे आ रही है, यानी आप खींचे हुए हैं, अगर जो है चिराव होता है ऐसे तो वो कट जाती, लेकिन चिराव कम होने की वजह से आप खींचे जाएंगे, खींचे जाएंगे, डोरी जो है आते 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 एकदम ऐसे करके करीब होती जाती है, ठीक है। जब आप खींचे रहेंगे तो पेच नहीं आती, और पेच नहीं आती जैसे आप ये नीचे से खींच रहे हैं करीब वाले को, ऐसे खींचते खींचते ये चले गए, तो यहाँ पे फिर यही है कि आप रोक के थपक्का देते हुए, यानी आप थपक्का दीजिए ऐसे, यानी डोरी यहाँ पे आ गई है, अब आप यहाँ पे आप थपक्का दीजिए, खींचिए नहीं, और तेज़ी से भी ऐसे नहीं आपको पलटना, आपको ऐसे ऐसे थपक्का देते हुए फिर उसके तरफ जाना है, ठीक है। अगर आप सोचें कि हम इधर हो के और जल्दी से ऐसे हो जाएं तो वहीं पे आपकी रगड़ के कट जाएगी। तो करीब होने की वजह से हमें जब पतंग फट जाती है तो धीरे धीरे संभाल के ऐसे थपक्का देते हुए पतंग को ऐसे मोड़ते हुए इधर की तरफ जाना है और उसके तरफ की ही चक्कर देना है। जिसका अगर दाहिने तरफ खड़ा है तो हमें दाहिने तरफ का चक्कर दे के फिर थपक्का देना है, फिर चक्कर देना है। और उसके बाद में देते देते जब हम ये करीब में आ जाते हैं, यानी पतंग ये लेबिल में आ गई, ठीक है, तो फिर से हमें इसको दोबारा जो है यहाँ पे खींच, यानी डबल पेच इसी को कहते हैं। और अक्सर करके जब हम बगल में एकदम रहते हैं तो वहाँ पे डबल पेच करने में आसानी होती है, यानी था उसकी भी पतंग ये आप खींच के इधर चले गए, उसकी उधर चली गई। अब आप सोच रहे हैं कि अभी तक कटा नहीं, हम जल्दी से इधर करके अपनी हवा पे करके हम जो है डोर को तो जल्दी से नहीं किया जाता, वहाँ पे थपक्का यानी थपक्का ऐसे ऐसे दे के और धीरे धीरे करके इधर लाना चाहिए। ठीक है, तभी जो है आप उसकी पतंग को काट सकते हैं। अब आप सोचें कि अगर हम किरास ऐसे खींचते खींचते काट लेंगे तो जो बगल बगल से पतंग उड़ती है तो उसमें जल्दी से पेच नहीं हो पाती है। ठीक है तो उसको धीरे धीरे करके आप जो है ऐसे संभाल संभाल के लाएँ, उसके लेबल में करके फिर से एक बार दोबारा खींचिए और ऐसे नहीं खींचिए, फिर ऐसे करके खींचिए, यानी ऐसे। किरास का मतलब ये होता है कि किरास हम खींचेंगे तो किरास का मतलब ये हो गया। तो जो बगल में रहता है तो फिर हमें ऐसे करके मुट्ठा बहुत तेज़ी से खींचना है, अगर वो नहीं कटा तो फिर वहाँ पे रोक के थपक्का दे के और फिर उसके तरफ का ऐसे चक्कर दीजिए। ठीक है, ये तो नीचे की बात होगी, अब इसी तरह से ऊपर की भी होगी कि आप बहुत अच्छा ऐसे करके मार के जा रहे हैं, जा रहे हैं, मारते हुए चले जा रहे हैं, यानी यानी ऐसे करके आप मारते हुए चले जा रहे हैं, वो ढीली ढीली ऐसे करके थपक्का, चूँकि डोरी 500 गज पे इतनी जल्दी से नहीं आ पाती, हमें अगर खींचना ही है उसको तो हम ऐसे जाएंगे और जाने के बाद में फिर ऐसे करके ऊपर की तरफ का खींचेंगे। ठीक है, बहुत पावर से। अगर वहाँ पे कट जाती उसकी पतंग तो ठीक है, नहीं कटती तो फिर यहीं पे थपक्का दे के पतंग को ऐसे करके लेबल में लाना है। यानी आप अगर खींच खींचेंगे तो आपकी पतंग ऊपर चढ़ जाएगी, यानी कि पतंग अगर हम ऐसे मार के ऐसे गए और फिर ऐसे खींच के ऊपर चले गए और नहीं कटी तो वहाँ पे फिर हमें रोक के थपक्का झटका मारना है ज़ोर ज़ोर से, जैसे झटका मारा जाता है, झटका मारते हुए ऐसे थपक्का दे देते रहिए। और फिर बराबर में जैसे ही पतंग, यानी मान लिया कि आप खींच के गए ऊपर चली गई, उसकी नीचे चली गई, ठीक है, तो आप थपक्का दीजिए और फिर चक्कर दीजिए उसी के तरफ का। चक्कर देते हुए देते जैसे ही लेबल में आए तो एक बार फिर से ऐसे ही खींचिए बराबर से सीधा, ठीक, ऐसे करके, ऐसे नहीं खींचिए, पेच फंसी में ऐसे खींचेंगे तो आपकी कटने का ज़्यादा चांस है, आप उसको नहीं काट पाएंगे। ठीक है, तो इसी वजह से आपकी पतंग कटी, चूँकि वो एकदम बगल में है और आप पूरा पूरा मार मार के चले गए तो उसमें पूरा पूरा मार के जाया तो जाता है, लेकिन जब पतंग जो है काफ़ी मार के ऐसे जाएंगे, काफ़ी दूर होगी, तो वहाँ पे हमें फिर धीरे धीरे करके संभालना है अगर नहीं कटी है तो। और अगर आप पूरा ही मारते चले जाएंगे तो आपकी ही पतंग कट जाएगी। ठीक है, ये एक बस इसी तरह से हमा हमारे जितने भी बड़ों ने पतंग लड़ाई, यही इसका तरीका है। क्योंकि इसका कंप्यूटर से तो कोई इसका अभी कोई सिस्टम नहीं आया है कि कंप्यूटराइज बताया जाए, तो ये एक तरीका है, ऐसे ही लड़ाते हैं, ऐसे ऊपर जाएंगे, अगर बगल में ऐसे जाएंगे, ये मारते हुए चले गए ठीक है, उसके बाद फिर हम ऐसे मुड्ढे को सीधा करके जब उसकी पतंग के ऐसे मारते हुए ऐसे चले गए तो फिर हमें ये मुड्ढे को सीधा करना है, एकदम से नहीं भाग जाना है ऐसे। ऐसे भागेंगे तो पतंग आपकी कट जाएगी। यहाँ पे आके और फिर सीधा करके अगर आपके अंदर इतनी पावर है, वो ढीली ढीली लिए हुआ तो आप ऐसे करके पकड़ के पूरा पूरा खींच सकते हैं। सीधा खींचेंगे तो काट सकते हैं। ठीक है, अगर वो चक्कर ही देता जा रहा, हवा पे भी है तो ऐसे खींच के ला के ज़ोरों का झटका मारें। झटका मार के फिर ऐसे करके उसके अंदर का चक्कर दें। अगर आपको खींच में वो कट जाता है तो ठीक है, नहीं कटा तो आप खींच के उसको झटका मारें और उसके बाद में जो फिर अंदर का उसके चक्कर दें और फिर जब लेवल में आ जाए पतंग ऐसे, ये पतंग ऐसे लेवल में आप देखें कि आ गई है और तो फिर उसको दोबारा ऐसे पकड़ के खींचें। ठीक है, इस तरह से किया जाता है। उम्मीद है कि अगर आप इस तरह से करेंगे तो काट लेंगे और 500 गज़ पे और बगल बगल में बहुत देर में डोरी आती है। इसका ये चीज़ का सभी लोगों से निवेदन है कि इसका आप लोग जो है याद करके रखिए। ठीक है, तो आप इसी तरह से काट सकते हैं। उम्मीद है आपके समझ में आ गया होगा। तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिए। देखते रहिए STYEL। शुक्रिया, धन्यवाद, जय हिंद।